कि दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूर्यूप चैनल पर दोस्तों आज की जो वीडियो होगे हो मेरे खास उन दोस्तों के लिए होगे जिनका मन है कि हम एरफोट रोड पर रहें या एरफोट रोड के आस पास रहे जहां से आपको कोई भी लोकेशन दूर ना हो जो आज हम घर देखने जा रहे हैं वो आपका बिल्डर रहे गा और साइस आपका जो रहेगा 200-200 गज के रहेंगे तो अच्छी स्पेस आपको मेंज जाती है 200-200 गज के अंदर तो फ्रोल वाइस आपको मिलने वाला है और इतना बताय तो अगर एरफोट रोड का मतलब के लिए बहुत एजी रहेगी चाहिए वो एयरपोर्ट हो वियार पंजाब मॉल हो या फिर इसके लावा किसी भी लुकेशन पर स्कूल, कॉलेज, मंदर, भरद्वरा, साब या किसी भी लुकेशन पर है आप जाना चाहते हैं तो सबसे एजी लुकेशन आपको में बोल सकत के दिखाऊंगा तो विडियो को पूरा देखिए एंड तक देखिए और मसे लीजी आज़ी तो दोस्तों यह हमारा घार जो की 200 गज के अंदर बना हुआ है पूरा दस मरले का प्लॉट है जैसे पर हमारी फ्लोर्ट है तीन फोर्स बने हैं ग्राउंड फर्स्ट और मतलब यह आगया कि आपके चार गाणियां तो यहां पर अराम से लग जाएगी उसके बाद जो हमारी रोड की विड्थ है वो काफी अच्छी है बंक दोने तरफ मिलती है हमारे पास काफी अच्छे फ्लोर्स है फ्रंट की तरफ काफी अच्छा डिजाइन दिया गया आपक थोड़ा सा अगे बढ़ते हमारे पास आप देखिए यहां पर भी एक गेट दिया गया है जो एक सेक्योर्टी के मतों से काफी अच्छी चीज है बढ़ते थोड़ा सा आगे तो हमें नीचे हमारे पास जो बाटर टाइक हो काफी अच्छा कपैसिटी बाला मिल जाएगा का मेलिंग अभी लगनी यहां पर बाकी है कि आपको बंते बंते दिखा रहा हूं क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है और ठेक किस तरफ कि एक फ्लोर पर एक ही फ्लैट रहेगा यह सबसे अची चीज है आप बिल्टर फ्लोर में यह सबसे बड़ा फायदा होता है कि और कोई चीज आस पास नहीं आती है और दोस्तों यहां पर हमारा जो है में एंटरस डोर जो के टीक बुड का है काभी अच्छा डिजाइन है फिल्कु देखिए और बैट पॉलिश की गई है यहां पर टिक अच्छा डिजाइन पुरा दिया गया है यह क्वालिटी होती है यहीं जितनी भी बिष्ट रहेगी है वह सारी आपकी जो यह जो जोगाहि और की रहेंगी और जितनी भी चैनी भी एंग आपको पूरी घर के अंदर में रखती है और जैसे हम इसे खोलते हैं तो हमारे सामने कांडार साशा डोइं गेरिया में यहां आपन नजर आयाता है क यहां नीचे जितनी हमारे पास टॉस यह पर लगिता है रहें आप eh जो यह दो पर आपको जो पेंगा यहां पर यहां घ्लास आपको मिलता है वह एक अच्छे कॉलटी का मिलता है 6 M का आपको अच्छी फिनिश के साथ देखें वैट पॉलिश यहां पर यूज की गई है काफी अच्छा अधा आता जब इसको हम देखते हैं और ceiling पर जो design के है बलकुल wooden आपके जो है बीच में दिये गए है काफ़ी अच्छी चीज wooden design पूरा आपको यहां मिल जाता है LED lamps आपको पूरे मिल जाते हैं यहां पर और ठेक यहां सामने हमारा जो है dining area जी यहां और dining area की जो खुबसूरती है वो बिलकुँ different आप काफी बड़ा बड़ा space आपको हमें यहां मिल जाता है आप यह लगा लिए कि यहां पर जो अगर यहां पर रखना चाहते तो वो भी रख सकते हैं और उसके बाद space यहां से वहां तक देखें क्या बात है 17 फिट यहां से वहां तक उसके बाद 11-16 फिट आगे तो 11 फिट इदर 11 फिट उदर क्या बाता space इस बाके बहुत अच्छी space है और ठीक अगर मैं इसके इस तर्फ दिखा हूं आपको एक हमारी बड़ी सी kitchen आयाती है सब्सक्राइब अच्छा काम किया गया है और किचन की साइज की बात करूं तो बिल्कुल 7 फिट की किचन आएगी स्वारी 17 फिट की 17 बाइट आपका जो साइज रहेगा उपर आपको ऑक्टर सोन मिल जाता है यहां पर काफी अच्छा डिजाइन है थोड़े से स्पार्कल् तो एक अच्छा कॉंबेशन मिल जाता है पर उपर जो हमारे पास टोरिज है वो भी काफी अच्छी है यहां पर लगे होई है और काफी अच्छी है सॉफ्ट से हैं थोड़ा सा भी प्रेस करना नहीं पड़ता आपको जोड नहीं लगाना पड़ता और जितने भी आपको र प्रेस करना पर लगी हुए है एक अच्छी गरंटी के साथ आपको चीज जो रहां पूर ही मिलती है तो बड़े-बड़े स्टोरेज होने के फाइदा है कि यह हो जाता है कि आपके पास जो है जितने भी आपके जार्ज हो या कुछ भी हो आपको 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 अच्छी स् मिल जाती है तो आपके स्टोरेज जो है वो कहीं पर कम नहीं होगी पूरी रहेगी साफ्ट क्लोसर के साथ है बड़े-बड़े कैबिंज है आप जितना समार रखना चाहते है उतना रखिए एक अच्छी स्टॉंक मैटेरिल के साथ आपको चीज मिलती है बड़ी किचिन का एक फाइदा यह रहता आपको कि हर चीज आपको अच्छी मिल जाती है बड़े- चाहते है वो सारी रख सकते हैं चीज की पॉनिशन आपको यहां पर मिलेगी एक बड़ा साफ डबल टोर चेल्वीरा फ्रीज होता वो यहां पर रखे चिपनी की स्टेस आपको पूरी मिलती है एक्सक्ट के लिए वहाँ पर ऊपर फोड़ी सी स्टेस छोड़ी गई है इसक किचन के बाद हम बढ़ते हैं अपने के तरफ यह जो है आपका डाइनिंग में ही है डाइनिंग में आपको एक अच्छा डिजाइन आपको मिल जाता है हो ना भी चाहिए चोटी बूटी स्टोरेज आपके घरके में हो आसपास अलग से हो तो जित्रा भी सुमान होता है बिख पूरी रहेगी आपके पास और ठीक हम इस तरफ बढ़ते हैं तो हमारे पास आयाता है हमारा बेड्रूम काफी अच्छी स्पेस है और दोसरों जितने भी दर्वाजे आपके रहेंगे सारे के सारे टीक प्ले रहेगी आपकी एक अच्छा डिजाइन के साथ आपकी जितनी चुगाट रहेंगे सारी हॉक की रहेंगी और जैसे अंदर आते हैं तो हमारे पास एक शांतार सा हमारा बेड्रूम आया था जो कि 17 सॉरी माइफी चाओंगा 16 भाई 11 का रहेगा काफी अच्छा साइज है 16 फिट का मतलब यह हो जाता है कि आप जो समान यहां रखना चाहते हैं जितना समान आप रखना चाहते हैं वो रखी आपका 6.5 का किंग साइज बैड आ जाएगा उसके पाद जो 10 फिट की जगह है उसको जैसे आप चाहें ऐसे इस फिट कीजिए सिलींग पर अच्छा डिजाइन बें जाएगा सेमपल सा आपके सामने आपके पास एक तिवी पैनल एक अच्छा से जाइन के साफ मिल जाएगा और थे इस तरफ आपके पास आपको बाट रॉब नियाएग के साथ तो मतलब बाट रॉब आने के बाद बैट आने के पाथ अगर आपको लगता है कि आपने एक सड़ी टेपल यहां पर रखना है या फिर दो चेज यहां पर रखना है तो आप इसली रख सकते हैं थे कि सरफ हमारी खिणकी आजाती है जो कि काफ़ अची हाइट की है आठ फिट की रहेगी और बड़ा सापका द्रमादा नेका देके दर्मादे जितने भी है आउट और डो सारे वाइट काफी अच्छी है इसका फाइदा यह होता है कि हमारे पास सनलाइट सारा दिन आती है तो ऐसे घरों में हमें जादा लाइटिंग की जुरूद नहीं बड़ती है बड़ी-बड़ी खड़किया हो हर रूम के अंदर आपके जिप खड़की हो तो पूरे घर के अंदर आशनी सारा दिन रहती है और दोस्तों यहाँ पर हमारा ब्रैसिंग एरिया और ड्रैसिंग और जाएगा एक अच्छय दिजाइन के साथ जैकान को भीति हमें इख हूं मेलेगी और के काफी अच्छा प्को सेग्ए ह 한다 है पूरा प्र्पर खिंग जो से हुआ रहा है अपना स्टोन हमारा है वो हपपर लगा था किचिन में वो सेम यहाँ पर लगाए है तो देखे खुबसूरती है कितने बढ़ जाती है जाहे टाइस के कलर हो या घर के अधर कोई कलर हो तो बिल्कुल अलागी लुक है उसकर की यहाँ पर लगता है कि अगर हम पैसे लगा रहे हैं तो हमारे लाइफ्ट्वांग है चीज में कॉलिटी हो तो पैसे लगाने में कोई दिक्वत नहीं होती और यह दोस्तों हमारा सेकेंड बैड्रोम इस घर का जो सेम हमारा सोला फिट का रहेगा अच्छाइस हमें हाँ पर मिल जाता है अगें बड़ी सी खिडकी हमें मिल जाती है ठीक सामरे हमारा एक अच्छा डिजाइन मिल जाता है विध लैंप्स और हर रूम के अंदर जो हुआ हम एसे के वच्व पैस्ट मेंटस में जाएंगे यहां भी हमारे पास जो है वाश्रम अटैच रहेगा यहां रूम के अंदर जितने भी बेड्रूप वाश्रूम के अंदर डिजाइन दिये गए काफी अच्छे दिये गए ताइस के कि अच्छे आपको पूरा नजर आएगा इखर के अधर आपको ऐसा नहीं है कि कहीं पर यह लगे कि क्या कॉलिटी में थोड़ा कुछ कॉप्रोमाइस किया हूं बिल्कुल भी नहीं हुआ तो यह होता है 200 बच का फ्लोर है हर चीज है यहां पर मौजूद है और ठेक इस तरह ह हमारी भालपुनी जो हमने दूसरे रूम के साथ भी देखी थी तो खायदा आप देखिए कितना बड़ी है एक रनिंग भालपुनी यहां से मात तक पूरी 30 विटी और इसके बाद अलग से यहां पर हमारे पास एक वाशिंग गेरी आया आता है तो अलग से वाशिंग गेर मंदर गुर्वारा साब, स्कूल, कॉलेज़, आयटी पार्ण हर चीज यहां पर पास में रहती है यहां से कोई भी चीज ऐसे नहीं आगे आपको दूर लगे बिलकुल एक अच्छी सी लोकेशन जिसे बहुत है न वो बहुत अशी कनेक्टिवेटी है और दोस्तों यह हमार है घर का थर्ड बेडरूम बहुत अबसूरा सा उपर आपको सेलिंग पर डिजाइन मिलने वाला है चौदा फिक का हमारा यह बेडरूम रहेगा चौदा बाएगा काफी अच्छा साइज है यह भी तो नॉर्मली जो घर के अंदर साइज होते हैं वो चौदा खुट के होते और यहां पर जो है जो छोटा बेडरूम हो उसका चौदा फुट है तो बाकी बेडरूम तो बाके बड़े अच्छे लिकले पूरे सेलिंग की हाईट तक हमें मिल जाती है यह बाट्रोव हमारी और ठीक तक इस तरफ हमारे पास जो है हमारा वाशूम काफी अच्छा इस पास अच्छा डिजाइन वोड़े पैटन के अंदर हमें जितनी भी असारी टाइल यहां पर मिलेंगी और एक अच्छे डिजाइन के साथ हमें जो है यहां पर हमारा सिंक मिल जाता है और साथ में हमारा कमड़ भी इसे बहुत है खुब सूर्ति आप घर के अंतर जो ची प्रांट पेर जो हमें नीचे से देखे थे वह भी अच्छी है वाफ सीट की पारपूनी रहेंगी काफी अच्छा साइज है रहेंगों पारकिंग एरिया जो हमारे पास रहेगा अराम से आपकि चार गड़िया है यहां पर लग जाएंगी और रूट की बिट अच्छी है अगर आपको जादा लगता तो वो भी लग जाएंगी तो दोस्तों ये था हमारा आज का घर उमीदा वीडियो आपको अच्छी लेगी तो प्रीज एक फाइब कीजिए दोस्तों कर शेयर कीजिए और नए है चैनल उपर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेगे और दोस्तों को सुझाओ वो या आप घर को देखना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिये गए नंबर के उपर आप बैट के कॉल कर सकते हैं और इस वादे के साथ मैं आपको फिर मिलो हुए एक नए घर के साथ तब ते के लिए इसादा लोंगा आपका दोस्त गुर्मिल्दर सब्सक्राइब